Hello, good afternoon to everyone. Good afternoon to everyone. सभी बच्चों को तहे दिल से नमस्कार। स्वागत है आप सभी बच्चों का Adda247 के class 9th and 10th channel पे, जिसे जाना जाता है अड्डा किसका, कामयाबी का। कामयाबी की राहों की तरफ हमने तो अपना कदम आप लोगों के लिए आगे बढ़ा दिया है अपने आरंभ बैच की शुरुआत करके। क्या आप भी हमारे साथ कदम से कदम मिला के आगे बढ़ रहे हैं, नहीं बढ़ रहे हैं? बच्चों आपको बता देता हूं कि आपके लिए यहाँ पे SST, maths, science, Hindi, English सभी के एक से एक बेहतरीन टीचर्स यहाँ पे सिर्फ आपके लिए क्लासेस लगा रहे हैं, आपके लिए रेगुलर सेशंस ले रहे हैं। क्या आप इनके सेशंस अटेंड करना शुरू किया है या नहीं किया है? आपको बता देता हूं बच्चों, अगर आप इनके सभी सेशंस की रेगुलर अपडेट्स पाना चाहते हैं तो इसके लिए कीजिए सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक, जिससे आपको हमारे सभी सेशंस की रेगुलर अपडेट मिलती रहेगी। आज का दिन है, आज है संडे और आज हम करने वाले हैं एमसीक्यू के क्वेश्चंस। जी हां, एमसीक्यू के क्वेश्चंस आज हम करने वाले हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम करेंगे जो आधारित होंगे आपके चैप्टर नंबर 1 यानी कि Real Numbers, यानी कि हम कहें तो हिंदी में वास्तविक संख्याओं पे। तो आज हम एमसीक्यू के कई सारे क्वेश्चंस आज हम हल करेंगे। टोटल मिला के आज 10 क्वेश्चन है, तो आज 10 क्वेश्चंस का आपको जवाब देना है और 10 क्वेश्चंस होंगे आपके सब एमसीक्यू बेस्ड वास्तविक संख्याओं पे। तो चलिए बिना देरी करे अपने सेशन में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले आप सभी प्यारे बच्चों से मैं अपना इंट्रोडक्शन करवा देता हूं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है सौरभ शर्मा, मैं हूं BTech graduate in electronics and communication engineering. मेरे को हो चुके हैं ऑलमोस्ट मोर देन 10 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस maths पढ़ाने का, और अभी तक के अपने 10 साल के करियर में 3 साल से भी ज्यादा समय मैं बिता चुका हूं ऑनलाइन एजुकेशन में। और ऑनलाइन एजुकेशन के जरिए आप जैसे 10,000 से भी ज्यादा खिलाड़ियों को मैंने तैयार करा है और आपकी तैयारियों को भी बेहतर करने के लिए, जी हां, आपकी तैयारियों को बेहतर करना है, बेहतर से बेहतर करने के लिए यहां पे डेली घड़ी में 3:30 बजने का मतलब हो गया कि सौरभ सर आ गए हैं लाइव आपके लिए Adda247 के class 9th and 10th channel पे। बिल्कुल, तो बच्चों ये तो था मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन। अब फटाफट अपने अपनी तरफ से कॉपी पेन तैयार कर लो क्योंकि सेशन की शुरुआत होने वाली है। एक के बाद एक धमाकेदार प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे जिनका जवाब आपको देना है। अभी तक अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, जल्दी से अगर अपने अपने दोस्तों को शेयर नहीं किया है तो उन्हें भी शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी हमारे साथ इस सेशन के अंदर पार्टिसिपेट कर सके, इस क्विज के अंदर पार्टिसिपेट वो भी हमारे साथ कर सके, इस एमसीक्यू के क्वेश्चंस का वो भी पार्टिसिपेट कर सके, वो भी पूरा पूरा फायदा उठा सके। तो बच्चों शुरुआत करें, सभी खिलाड़ी तैयार, अपने अपने कॉपी पेन उठा लो जल्दी से, हमें अब तैयार हो जाना है क्योंकि एक के बाद एक क्वेश्चन आएंगे और क्वेश्चन के साथ फिर आपका समय भी चालू हो जाएगा। हर एक क्वेश्चन में आपको 30 सेकंड का टाइम दिया जाएगा जिसके अंदर आपको अपना आंसर भेजना है। तो शुरुआत करते हैं अपने सेशन की। चलिए बच्चों, तो सभी बच्चे रेडी? देखिए जरा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है? फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, समय चालू हो चुका है, समय ना रुका कभी किसी के लिए ना रुकेगा। तो यहां पे आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करके बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। यदि दो धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल उनके एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर है, तो आपसे पूछ रहा है एचसीएफ ज्ञात करो 32 और 36 का। सिंपल सा क्वेश्चन है, 32 और 36 का एलसीएम आपको एचसीएफ ज्ञात करना है। ज्ञात कीजिए 32 और 36 का। समय ना रुका कभी किसी के लिए और ना रुकेगा। यहां पे देखें, देखो ऊपर प्रश्न में आपको बहुत सारी कहानियां दी हुई थी कि दो धनात्मक संख्याएं हैं जिनका गुणनफल उनके उन जिन दोनों धनात्मक संख्याओं का गुणनफल उनके एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के बराबर होता है। मुझे इससे कोई लेना देना ही नहीं था। मुझे तो प्रश्न में सिर्फ इतना सा बात बोली गई थी कि आप एचसीएफ ज्ञात करके बताओ किसका, 32 और 36 का। तो 32 के अगर आप गुणनखंड करोगे तो 32 के गुणनखंड अगर हम करें बच्चों, भाई एचसीएफ ज्ञात करने के लिए आप सबसे पहले 32 के गुणनखंड करोगे, तो 32 के गुणनखंड क्या होंगे? दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। दो कितनी बार आएगा? दो की घात पांच एचसीएफ बत्तीस के गुणनखंड हो जाएंगे। इसी तरह से अगर मैं 36 के गुणनखंड करूं तो 36 बराबर क्या लिखोगे कि सर पहले दो, तो फिर बचेगा 18, 18 के लिए दो, फिर लिखोगे तीन और फिर लिखोगे तीन, तीन तरीका नौ, नौ चौक छत्तीस, ये हो गया इसके गुणनखंड। अब आपको एचसीएफ ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना था इसका? एचसीएफ। तो आप देखोगे कि सर कॉमन संख्या कौन सी है दोनों के अंदर, 32 और 36 में कॉमन संख्या कौन सी दिख रही है? दो दिख रही है। अब दो की अधिकतम घात कितनी है वो आपको देखनी थी, दो की सबसे न्यूनतम घात जो है ना वो आपको देखनी थी जो दोनों में कॉमन है। तो आपने देखा कि सर दो की घात दो यहां पे भी है, दो की घात दो यहां पे भी है, तो हम लिखेंगे सर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा मिला? दो की घात दो मिला। दो की घात दो का मतलब होता है चार, तो इसका करेक्ट आंसर क्या था? ऑप्शन बी, यानी कि फोर इसका करेक्ट आंसर था। सॉल्यूशन भी मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ साथ आपको करके बताता रहूंगा, ठीक है बच्चों, जिससे आपका कोई डाउट मन में ना रह जाए। तो चलिए पहला क्वेश्चन तो हो गया है सॉल्व, आसानी से आपको समझ में आ गया होगा कि प्रश्न में ऊपर भले ही कितनी कहानी दे दे, लेकिन अंदर तो ये इतना सा सार इतना सा था कि मुझसे एचसीएफ पूछा गया था 32 और 36 का, जो हमने ज्ञात कर दिया है कितना, चार। हो गया है पहला प्रश्न हल, पहला प्रश्न हो चुका है हल। तो बात करेंगे अपने अगले प्रश्न की ओर। तो खिलाड़ी तैयार, देखिए जरा अगला प्रश्न क्या कहता है। समय शुरू हो जाएगा बच्चों, क्वेश्चन आते ही तो फटाफट से आपको आंसर करना है। देखिए जरा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। आपको बोल रहा है 8, 9 और 25 का एचसीएफ क्या होगा। 8, 9 और 25 का एचसीएफ क्या होगा। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन। एचसीएफ क्या होगा इन दोनों इन तीनों संख्याओं का? करिए जरा जल्दी से।
नौ सेकेंड, आठ सेकेंड, जल्दी से कैलकुलेट कीजिए जरा इसका आंसर क्या होगा बच्चों, क्या होगा इसका आंसर। पांच सेकेंड, चार सेकेंड, तीन, दो, और समय हो चुका है समाप्त, समय हो चुका है समाप्त। अरे बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन कि आठ, नौ और पच्चीस इन तीनों का एचसीएफ निकालना था। एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो इन तीनों में कोई कॉमन संख्या है क्या? कि सर आठ, नौ और पच्चीस इन तीनों के बीच में कोई कॉमन संख्या आएगी ही नहीं, तो इसका मतलब इसका एचसीएफ क्या होगा सर? एक होगा, सिर्फ और सिर्फ एक होगा, कुछ नहीं आ रहा है, इसका मतलब एक तो आएगा ही आएगा। अगर आप आठ के गुणनखंड भी करके देखते ना तो आठ के गुणनखंड क्या होते, दो गुणा दो गुणा दो। अगर आप नौ के गुणनखंड करते तो नौ का गुणनखंड होता तीन गुणा तीन। अगर आप पच्चीस के गुणनखंड लिखते तो पच्चीस का गुणनखंड होता पांच गुणा पांच। अब इनके बीच कोई कॉमन संख्या नहीं है तो मैं बोलूंगा जरा रुको, देखो तो सही, क्या मैं इसे गुणा एक लिख सकता हूं, क्या मैं इसमें गुणा एक लिख सकता हूं, क्या मैं इसमें गुणा एक लिख सकता हूं। तो आपको अब कॉमन संख्या दिख रही होगी कौन सी, एक। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एचसीएफ क्या हो जाएगा, इसका एक हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया आपका ऑप्शन डी। उम्मीद है प्रश्न आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। देख रहे हो बच्चों, आपको इसी तरह के प्रश्नों पे अभ्यास भी करना है। इस बार एमसीक्यू के क्वेश्चंस आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसी चीज को ध्यान में रखते हुए संडे टू संडे हम लोग आप लोग के लिए एमसीक्यू की सीरीज स्टार्ट कर रखी है। पहले हमने पॉलिनोमियल पे दो एमसीक्यू की सीरीज में ऑलरेडी आप लोग को करवा चुका हूं, उसके जरिए भी किस तरह से पॉलिनोमियल पे आपके बहुपद पे आधारित प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं वो सब हम डिस्कस कर चुके हैं। आज मैं, आज से मैं शुरुआत कर रहा हूं, इस संडे से शुरुआत कर रहा हूं मैं आप लोग के लिए real number यानी कि वास्तविक संख्याओं की। तो आज हम एक सीरीज कर रहे हैं, इसमें एमसीक्यू कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगा, कुछ क्वेश्चंस मैं अगले संडे को फिर से करवाऊंगा real number पे बच्चों। तो आज हम देखेंगे कुछ कंसेप्ट्स आज क्लियर करेंगे, कुछ कंसेप्ट्स अगले सेशन में भी क्लियर करेंगे बच्चों। तो इस तरह से एमसीक्यू की हम अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे। Saturday to Saturday Menti quiz तो हम कर ही रहे हैं, उसमें भी आपके एक तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस आ रहे हैं, और इन पे भी हम यहाँ पे संडे टू संडे और एमसीक्यू के बेहतरीन से बेहतरीन क्वेश्चंस हम यहाँ पे आपको करवाते रहेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये क्वेश्चन हो गया क्लियर। दूसरे नंबर का क्वेश्चन भी सॉल्व हो चुका है। तो बात करेंगे फिर अगले प्रश्न की। तो खिलाड़ी तैयार, देखे जरा अगला क्वेश्चन क्या कहेगा स्क्रीन पर। ये रहा आपके सामने कि सर सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह गुणा पंद्रह प्लस पंद्रह एक है, कैसी संख्या है? अभाज्य संख्या, संयुक्त संख्या, ए और बी दोनों, या ए और बी दोनों ही नहीं? क्या इसका आंसर दोगे? क्या आंसर दोगे? क्या आंसर होगा? दस सेकंड लास्ट के और बचे हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या दोगे इसका आंसर?
समय ना रुका कभी किसी के लिए और ना रुकेगा, और यहां पे समय हो चुका है बच्चों समाप्त। प्रश्न आपके लिए एकदम सरल सा था कि सर ये कह रहा था सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह गुणा पंद्रह प्लस पंद्रह और दे रहा था। अब आप देखें कि सर इस पूरे, इस पूरे के अंदर मुझे दो पद दिख रहे हैं, एक पद तो ये और दूसरा पद ये। अब इन दोनों पदों में से मैं देख सकता हूं सर पंद्रह कॉमन आ रहा है, पंद्रह कॉमन आ रहा है, तो मैं अगर इसे लिखूं पंद्रह और ब्रैकेट के अंदर पंद्रह कॉमन लेके मैं लिखता तो ये लिखा जाता सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह प्लस एक, ये लिखते आप। अब ये जो दूसरा, ये जो ब्रैकेट बन रहा है ना बच्चों, इसको हल करोगे कोई ना कोई आपके पास पूर्णांक आएगा, कोई ना कोई इंटीजर आएगा। तो मैं मान लेता हूं कि सर ये पंद्रह गुणा के लिखा जा सकता है, जहां पंद्रह एक इंटीजर, के एक इंटीजर है। अब आप देखो तो यहां पे ये जो पूरी संख्या थी, ये जो पूरा आपको पद दिया हुआ था, ये पूरा का पूरा आपको पद दिया हुआ था, इसके दो गुणनखंड मिल रहे हैं, दो गुणनखंड मिल रहे हैं, एक कौन है पंद्रह और दूसरा कौन है के। तो यानी कि पंद्रह से भी विभाजित होगा तो के से भी विभाजित होगा। जब दो से विभाजित होगा, जब दो से विभाजित होगा तो अभाज्य संख्या तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि अभाज्य संख्या तो सिर्फ स्वयं से और या फिर एक से विभाजित होती है, उसके अलावा और किसी संख्या से विभाजित नहीं हो सकती। तो ये अभाज्य संख्या तो थी नहीं, तो सीधी सी बात है जब अभाज्य नहीं है तो फिर कैसी संख्या होगी, संयुक्त संख्या होगी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होता, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संयुक्त संख्या। प्रश्न समझ में आया बच्चों? समझ में आया आपको? लॉजिक इसका समझ में आया कि इन दोनों के बीच में से आपको देख सकते थे आपकी पंद्रह कॉमन आ रहा था। जब पंद्रह आपने कॉमन निकाल लिया तो आपने देखा कि सर ये तो इसमें दो गुणनखंड मिल रहे हैं मुझे, इसके इस पूरे संख्या के जो सत्रह गु-, सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह गुणा पंद्रह प्लस पंद्रह लिखा हुआ है, इसके दो गुणनखंड मिल रहे हैं मुझे, पंद्रह और के, के एक इंटीजर है, पंद्रह भी एक इंटीजर है आपका। तो यहां पे जब दो गुणनखंड मिल रहे हैं तो सीधी सी बात है दो संख्याओं से तो विभाजित कम से कम होगा ही होगा। जब होगा तो फिर सीधी सी बात है अभाज्य संख्या तो हो नहीं सकती। जब अभाज्य संख्या नहीं थी तो पहला ऑप्शन तो हुआ गलत, दूसरा ऑप्शन ए और बी दोनों ये भी गलत हो गया, और आपके पास उत्तर जब अभाज्य संख्या नहीं थी तो सीधी सी बात है सर संयुक्त संख्या होगी, इसलिए ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी भी इसका गलत आंसर है। ठीक है बच्चों, क्लियर क्वेश्चन सभी बच्चों को क्लियर? तो बात करेंगे अगले प्रश्न पे। तो चलिए शुरुआत करेंगे अब अपने अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो देखो ऐसे दस क्वेश्चन है, हमें फटाफट से सारे क्वेश्चंस को हल कर देना है। खिलाड़ी तैयार अगले क्वेश्चन के लिए? तो देखिए जरा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। किसी पूर्णांक m के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक किस रूप का होता है? किस रूप का होगा? विषम पूर्णांक किस रूप का होगा? समय शुरू हो चुका है, देखो सर क्या आंसर आएगा इसका। बड़ा ही मजेदार सा प्रश्न है आपके लिए।
कंसेप्ट अगर जिसके क्लियर है ना, वास्तविक संख्याओं पे जिसके कंसेप्ट क्लियर है ना, तो वो तो इस प्रश्न का आंसर सही सही दे देगा। मजेदार प्रश्न आएंगे आप लोगों के सामने, देखो एक के बाद एक। समय समाप्ति की ओर बढ़ते हुए, और ये समय हो चुका है समाप्त आपके लिए, समय समाप्त हो चुका है। क्या सोचा आप लोगों ने, क्या होगा कि किसी पूर्णांक m के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक किस रूप का होना चाहिए, m, m plus one, two m या टू एम प्लस वन। अरे आप सोचो ना, कोई भी पूर्णांक है, कोई भी पूर्णांक है, अब पूर्णांक तो कैसा भी हो सकता है, सम पूर्णांक भी हो सकता है, विषम पूर्णांक, मुझे तो नहीं पता, मुझे तो नहीं पता, तो मैंने तो कहा सर एक कोई पूर्णांक है, मुझे नहीं पता ये सम पूर्णांक है या विषम पूर्णांक है, ठीक है। लेकिन अगर, अगर ये सम पूर्णांक है, मान लो अगर ये सम पूर्णांक है, तो उस स्थिति में m, m क्या होगा, m प्लस, आप बोलोगे विषम पूर्णांक के लिए कि सर m प्लस वन एक विषम पूर्णांक होगा। अगर मैं सबसे पहले केस वन लेके चलूं, केस नंबर वन लेके चलूं, सोच, सोचना बच्चों, समझना जरा। अगर केस वन लेता हूं, मैं बोलता हूं कि सर यहां पे पूर्णांक m बताया गया है। अब m तो दो तरह के पूर्णांक होते हैं, या तो धनात्मक या ऋणात्मक, सीधी सी बात है सर, या तो धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा। तो मैं पहले बोलता हूं कि मान लेता हूं एक बार m क्या है, धनात्मक है। M क्या है साहब, धनात्मक है। अगर m एक धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक या ऋणात्मक, सॉरी धनात्मक और ऋणात्मक के साथ साथ मैं इससे यह भी बोल सकता हूं कि m क्या होगा, या तो सम या फिर विषम, या तो क्या होगा, सम या फिर विषम, क्या होगा, या तो सम और या फिर विषम। तो मैं मान लेता हूं पहले क्या है, सम है। अगर ये सम है तो उस स्थिति में अगर आप कहते हो m एक सम संख्या है तो विषम संख्या क्या होगी, m प्लस वन को प्रदर्शित करेगी। अब यह भी तो हो सकता है सर कि m जो है ना वो एक विषम संख्या हो। M अगर एक विषम संख्या हुई तो विषम संख्या किससे प्रदर्शित हो रही है, आपकी m से ही प्रदर्शित हो रही है। तो यहां पे तो इससे तो मेरे को सर कंफ्यूजन हो गया कि सर अब मैं m को क्या बताऊं कि सर m सम संख्या है या विषम संख्या है, मैं क्या बोलूं, मैं क्या बोलूं, मैं तो कंफ्यूज हो गया इस स्थिति में। तो मैंने कहा कि दूसरा केस लेते हैं, दूसरा केस लेते हैं कि सर दूसरा केस देखते हैं कि अगर m कोई भी एक पूर्णांक है, मुझे पता है या तो वो सम पूर्णांक होगा या विषम पूर्णांक होगा। आप खुद से कोई भी संख्या सोच के देखो, आप खुद से कोई भी संख्या सोच के देखो, आपके मन में अगर आता है कोई एक विषम संख्या सोचो, कोई भी एक विषम संख्या सोचो, जैसे आपने सोच लिया कि सम संख्या होना तब तो हमारे फेवर की बात हो जाती है, हमारे पक्ष की बात हो जाती है, लेकिन सर ऐसा हो जाए हमेशा ये तो संभव नहीं है, तो हो सकता है वो विषम संख्या हो, हमें तो दोनों स्थिति लेके चलनी पड़ेगी। तो हमने बोला कि मान लेते हैं m क्या है, एक विषम संख्या है। कोई भी एक संख्या सोच के देखो आप, कोई भी संख्या कि सर मान लीजिए जैसे मैंने सोची छोटी सी सब विषम संख्या तीन, तीन सोची। अब मुझे पता है अगर ये विषम संख्या है, अगर मैं बोलता हूं m एक विषम संख्या है, तो अगर मैं इसका दुगना करूं तो, दुगना करूं तो कोई भी विषम संख्या आप सोच के देख सकते हो। मैंने तो उदाहरण के लिए आपको बताया तीन ले लिया, तो तीन का अगर मैं दुगना करूं तो टू एम अगर करूं तो ये तो मुझे कंफर्म है कि सर ये छह आएगा। और फिर ये एक सम जो विषम संख्या थी ना, m जो एक विषम संख्या थी, अगर मैं उसका दुगना करूंगा ना तब तो पक्का है कि वो एक सम संख्या ही मिलेगी। बोलो इतनी बात क्लियर हुई क्या कि अगर सर m कोई भी संख्या हो।
M चाहे सम संख्या हो चाहे विषम संख्या हो, m यहां पे हमें एक पूर्णांक बोल रहा है। अब ये पूर्णांक यहां पे चाहे वो सम संख्या हो चाहे वो विषम संख्या हो, कैसी भी हो, लेकिन अगर मैं उसको दो से गुणा करूंगा ना तब तो पक्का है कि दो m जो है ना वो तो एक सम संख्या को ही प्रदर्शित करेगा। इतना पक्का हुआ, इतना सभी बच्चों को क्लियर हुआ। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि m कोई भी एक पूर्णांक है, कि मैं बोलता हूं कि सर m क्या है, कोई एक पूर्णांक है, कोई भी एक पूर्णांक है, चाहे वो सम पूर्णांक हो चाहे वो विषम पूर्णांक हो, ठीक है। अब m अगर एक पूर्णांक है, चाहे वो सम है या विषम, तो 2m क्या होगा, 2m क्या होगा सर, वो तो एक पक्का है, 100% है कि वो तो एक सम पूर्णांक होगा। आप कोई भी m, आप यहां पे m एक पूर्णांक जो मैंने बोला है, इसकी जगह कोई भी संख्या सोच के देख सकते हो, कैसी भी, चाहे वो सम हो चाहे वो विषम हो, कोई भी सोच लो, लेकिन जब वो अपने उसको दो से गुणा किया ना तब तो पक्का है कि वो एक सम संख्या है। अब सम संख्या अगर आपको मिल गई तो आपसे बोल रहा है कि विषम पूर्णांक किस रूप में होगा, तो अगर सम संख्या 2m है तो विषम संख्या क्या होगी, उसमें एक जोड़ने पे मिल जाएगी। तो बोलोगे क्या कि सर 2m प्लस वन जो है ना वो किसे प्रदर्शित करेगा, एक विषम संख्या को। तो इसका उत्तर क्या होता, इसका उत्तर क्या होता, 2m प्लस वन। देखो पहले वाला केस मैंने क्यों नकार दिया, क्योंकि पहले वाले केस में m सम संख्या भी हो सकती थी, m विषम संख्या भी हो सकती थी, तो दोनों स्थिति में अलग अलग तरह से उत्तर आ रहे थे मेरे पास। एक बार अगर मेरे से पूछ क्या रहा प्रश्न में विषम विषम पूर्णांक को कैसे प्रदर्शित करूंगा, तो अगर मैं m सम लेके चलता हूं तो विषम को मैं बोलता सर m प्लस वन से, अगर मैं विषम m को विषम ही मानता हूं तो उत्तर होता मेरे पास m। लेकिन ये तो सर कंफ्यूजन वाला काम हो गया, दोनों में अलग अलग उत्तर आ रहे थे। तो फिर मैंने सोचा कि सर इसका अगर मैं दुगना कर दूं ना, चाहे m एक सम संख्या हो चाहे विषम संख्या हो, कैसा भी हो, कोई भी पूर्णांक हो, लेकिन अगर मैं उसका दुगना करूंगा तब तो 100% श्योर है कि वो फिर तो एक सम संख्या होगी, और अगर ये सम संख्या है तो विषम संख्या क्या होगी, टू एम प्लस वन होगी। इस तरह से आप इसका उत्तर देखोगे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हुआ सभी बच्चों को, अच्छे से क्लियर हुआ क्वेश्चन नंबर फोर सभी बच्चों को क्लियर। तो बात करें अगले क्वेश्चन की। देखो एक से एक बेहतरीन क्वेश्चंस मैं आज आप लोग के लिए लेके आया हूं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरह के क्वेश्चंस। आपसे एग्जाम में अगर इस तरह के क्वेश्चंस आ गए तो आपको आने चाहिए ये सब प्रश्न, ठीक है बच्चों। तो बात करें अगले क्वेश्चन की, तो चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए जरा अगला क्वेश्चन ये आपके सामने कि यदि दो धनात्मक पूर्णांक कोई भी है आपके पास ए और बी, जहां ए का मान ये दिया हुआ है, बी का मान ये दिया हुआ है, तो आपसे बोल रहा है इन दोनों का एचसीएफ ज्ञात करके बताओ। ज्ञात करो, बहुत ही सिंपल सा है, लिखा हुआ है बस इस तरह से है, बहुत सिंपल सा। करो जरा सॉल्व करो, करो जरा सॉल्व करो। देखें आप में से कितने प्यारे बच्चे इसका आंसर दे देते हैं।
समय हो चुका है समाप्त, समय हो चुका है समाप्त। तो आपको ए और बी का एचसीएफ निकालना था ना, तो आपको ए का मान दिया हुआ है क्या? ए क्या है कि सर पी की घात तीन क्यू स्क्वायर ये दिया हुआ है। बी क्या है? बी क्या है कि सर पी क्यू की घात तीन। तो एचसीएफ क्या होगा? एचसीएफ क्या होगा कि सर जो कॉमन संख्या होती है ना वो आता है। तो देखो पी, पी की, पी की कौन सी घात कॉमन है? आप कहते हैं सर पी की घात एक कॉमन है। क्यू की कौन सी घात कॉमन है? तो सर क्यू की घात दो दोनों में कॉमन आ रही है। तो आपके पास एचसीएफ आया क्या? पी क्यू स्क्वायर। एकदम बच्चों वाला प्रश्न, आपको भले ही पूछने का तरीका देखो इसका कैसा था, लेकिन उत्तर कितनी आसानी से, अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है ना तो आप आसानी से इसका उत्तर बता सकते हो कि सर पी क्यू स्क्वायर जो है ना वो इसका करेक्ट आंसर होगा। बोलो समझ में आया कि अगर एक धनात्मक संख्या ए और बी इस तरह से आपको दी हुई होती, कुछ इस तरह से बीजीय फॉर्म में आपको दिया हुआ होता, बीजीय रूप में आपको दिया हुआ होता, तो आपको बोल देता एचसीएफ निकालने, तो आप निकाल सकते थे। हमें एचसीएफ का रूल पता है सर, एचसीएफ क्या है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो इन दोनों के बीच में सबसे कॉमन संख्या होगी, जिस उसकी, उसकी जो न्यूनतम घात होगी ना उसे मैं लूंगा यहाँ पे। तो यहाँ पे पी क्यू स्क्वायर आपके पास क्या आ जाता है इसका एचसीएफ। इस तरह से आपने इसका उत्तर बता दिया, option number B, question number पांच भी सॉल्व। अब ये क्वेश्चन हो गया है तो बात करेंगे बच्चों अगले प्रश्न की। तो देखो खिलाड़ी तैयार, बच्चों आपको मजा आ रहा है ना? अगर ये क्वेश्चंस को म-, करके मजा आ रहा है ना तो अपनी तरफ से वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। अपने अपने दोस्तों को अपनी तरफ से लाइक कर दो वीडियो को और शेयर जरूर करना अपने अपने दोस्तों को, स्कूल फ्रेंड्स को, सबको शेयर करना, जिससे वो भी इन सब चीजों को सीख सकें। और उन्हें भी बताया करो कि घड़ी में साढ़े तीन बजने का मतलब होता है कि सौरभ सर की क्लास शुरू हो चुकी है Adda247 के class 9 and 10 चैनल पे। तो बच्चों मजा आ रहा है क्वेश्चंस करके, तो देखिए जरा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगले क्वेश्चन पे नजर घुमाते हैं। देखो जरा आपसे बोल रहा है कि एक गैर शून्य संख्या, कोई भी एक गैर शून्य संख्या है और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होगा। क्या होगा कि कोई भी एक गैर शून्य संख्या मैं लूं और एक अपरिमेय संख्या मैं लूं तो इन दोनों का गुणनफल क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? सोचने वाला प्रश्न है, सिर्फ सोचने वाला है, इसमें कुछ वैसा कैलकुलेट करके देखने वाली बात नहीं है, आपको सिर्फ सोचना है। एक गैर शून्य संख्या और एक अपरिमेय संख्या, इनका गुणनफल क्या होगा? समय हो चुका है समाप्त और इसका बिल्कुल आप सोच के देख लो। कोई भी एक गैर शून्य संख्या, चाहे वो भिन्न के रूप में हो, चाहे वो संख्या आपके पूर्णांक के रूप में हो, जैसे अगर मैं मान लेता हूं कोई भी संख्या अगर एक बटा दो ले लिया मैंने, एक भिन्न के रूप में ले लिया, आप इसकी जगह सर कोई भी एक पूर्णांक ले सकते थे, जैसे माइनस का दो भी ले सकता था, समझाने के लिए बता रहा हूं। अब अगर मैं ये गैर शून्य संख्याएं हैं, अब इसे अगर मैं किसी भी अपरिमेय संख्या से गुणा करता, मान लो अंडररूट दो से गुणा करता या इसे भी अंडररूट दो से गुणा करता, तो इनका गुणनफल करने पे क्या मिलता मुझे कि सर यहां पे आता एक बटा अंडररूट दो और यहां पे आ जाता माइनस का दो अंडररूट दो। ये संख्याएं कैसी है, कैसी है? आप खुद जवाब दो, कैसी है संख्याएं? अपरिमेय है, तो इसका उत्तर क्या होता है? अपरिमेय संख्या। यानी कि एक गैर शून्य संख्या का एक अपरिमेय संख्या के साथ अगर आप गुणा करते हो तो हमें संख्या कैसी मिलती है? एक अपरिमेय संख्या मिलती है। ये सब बेसिक क्वेश्चंस हैं, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। अगर किसी ने अध्याय अच्छे से पढ़ रखा है ना तो उसको ये सब चीजें आपको अच्छे से क्लियर होती रहेगी, ठीक है। ये सब चीजें आपको अच्छे से क्लियर होती रहेगी, ठीक है। तो ये सब चीजें वैसे भी मैं आप लोगों को जो अपने real number जब मैंने पढ़ाया था, वास्तविक संख्याएं जब पढ़ाया था, तब भी मैंने कई कंसेप्ट आप लोग के अच्छे से क्लियर करे थे। अगर आप लोगों ने अच्छे से वीडियोस देखी है ना वास्तविक संख्याओं की, तो आपको ये एमसीक्यू क्वेश्चंस आप यूं कर दोगे, यूं करके दिखा दोगे। चलो तो फिर बात करें बच्चों अगले प्रश्न की। खिलाड़ी तैयार? छठा क्वेश्चन हमने कर दिया है, ये सिक्स्थ क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया है। अब बात करें अगले क्वेश्चन की, तो देखें जरा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि पैंसठ और 117 का जो एचसीएफ है ना, उसे इस रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो m का मान आप ज्ञात करके बताइए। करो जरा, करो, समय आपको दिया हुआ है 30 सेकंड का। सरल सरल से प्रश्न है, बहुत ही सिंपल सिंपल से प्रश्न है बच्चों। करो जरा, देखें इसका आंसर कितने बच्चे दे देते हैं कि सर आपको पैंसठ और 117 का एचसीएफ पहले बताओ और उसको इसके बराबर कर दो, अपने आप उत्तर आता हुआ दिखेगा आपको m का मान। समय हो चुका है समाप्त, समय समाप्त हो चुका है बच्चों। सरल सरल से प्रश्न है, उम्मीद करता हूं आप अच्छे से कर पा रहे होंगे। किसी ने कैलकुलेट किया? किस किस बच्चे का आंसर आ गया, किन किन का आंसर आ गया? देखो अगर आपसे बच्चों पैंसठ और 117, 117 इन दोनों का अगर आपसे पूछा जाता है क्या एचसीएफ, तो इनका एचसीएफ कितना आएगा? 13 आएगा। सबसे पहली बात तो अगर आप इनका एचसीएफ निकालते हो तो इनका एचसीएफ कितना आएगा? 13 आएगा। अब आपको खुद बोल रहा है कि सर ये जो एचसीएफ है ना पैंसठ एम माइनस एक सौ सत्रह के रूप में व्यक्त किया जाता है, तो इसको बराबर कर दिया। भाई एचसीएफ मैंने ज्ञात किया और एचसीएफ जो है वो खुद बोल रहा था कि सर पैंसठ माइनस एक सौ सत्रह के रूप में व्यक्त किया जाता है, तो मैंने इसको बराबर कर दिया। अब मुझे इसे हल करके ये एक बीजीय आपको समीकरण दिखने लग गया। अब आप इसे हल करके एक रैखिक समीकरण है, m का मान आप ज्ञात कर दोगे कि सर इसे लो आप उधर, इसे भेजो आप उधर, तो ये उधर गया तो आपके पास आएगा क्या, पैंसठ एम बराबर तेरह प्लस एक सौ सत्रह, तेरह में एक सौ सत्रह अगर आपने जोड़ा तो कितना आ जाएगा 130। इधर क्या चल रहा है पैंसठ एम, तो बोलो m का मान निकालने के लिए आप पैंसठ को उधर भाग में भेजोगे तो 130 बटा पैंसठ, 130 में पैंसठ का भाग जाएगा कितनी बार, दो बार, तो आपके पास m का मान तैयार हुआ कि सर m बराबर कितना आया दो, m बराबर कितना आया दो। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर। बोलो हुआ, सॉल्व हो रहा है, सॉल्व हो रहा है। अगर कोई क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आया तो बच्चों बता देना, इतने आसान से देखो कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर कंसेप्ट क्लियर है ना तो आप इन प्रश्नों को सबको आसानी से कर सकते हैं। हमारे ओपी गैंग के खिलाड़ी हैं तो भाई आसानी से इन सभी प्रश्नों को हल करते हुए आगे बढ़ जाएंगे। तो बच्चों आपकी इसी प्रैक्टिस के लिए ही तो मैं यहाँ पे सेशंस करवाता हूं आप लोग के लिए हर संडे टू संडे एमसीक्यू के। चलो तो बात करें अब अगले क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन सभी बच्चों को क्लियर, तो अगला क्वेश्चन देखा जाए, खिलाड़ी तैयार, तो देखिए जरा अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपसे। देखो एक बेसिक सा क्वेश्चन कि शेष शेष आर के मान, आर का मान जब एक धनात्मक पूर्णांक एक को तीन से विभाजित किया जाता है, अगर किसी भी धनात्मक पूर्णांक ए को, अगर किसी भी धनात्मक पूर्णांक ए को अगर तीन से विभाजित करते हैं तो शेषफल आर जो बचता है उसके लिए आप क्या बताते हो, शेषफल आर के मान क्या क्या हो सकते हैं, क्या क्या हो सकते हैं? जल्दी से देखें आप में से कितने प्यारे बच्चे सोच सकते हैं। अगर किसी को यूक्लिड विभाजन प्रमेय याद है ना तो वो आसानी से इस प्रश्न का उत्तर दे देगा, इसका आसानी से प्रश्न का उत्तर दे देगा। समय हो चुका है समाप्त, समय समाप्त हो चुका है बच्चों। आपको मैंने पढ़ा रखा है यूक्लिड विभाजन प्रमेय में भी मैंने पढ़ाया था कि जो शेषफल आर होता है ना, उस शेषफल आर का मान हमेशा शून्य से तो बड़ा या उसके बराबर, या फिर जो जिससे आप भाजक, जिससे आप भाग दे रहे हो तीन, उससे हमेशा छोटा होता है। तो अब आप सोच लेते कि शून्य के बराबर भी हो सकता है तो शून्य हो सकता था, तीन से छोटा और शून्य के बराबर तो कौन-कौन से मान आ सकते हैं, जीरो आ सकता है कि सर एक आ सकता है या फिर दो हो सकता है। तो आर के मान यहां पे कौन-कौन से संभव हैं, जीरो, एक और दो। सीधी सी बात है सर, जीरो से बड़ा या उसके बराबर और तीन से होना है छोटा, तो इस बीच में कौन-कौन सी संख्याएं मिली मुझे, जीरो मिला, एक मिला, दो मिला। तो इस तरह से कुल मिला के आपको तीन संख्याएं मिल गई, तीन संख्याएं मिल गई। तो इसका करेक्ट आंसर क्या दिख रहा है आपको, option number C, option C इसका करेक्ट आंसर है। क्लियर, क्लियर भाई, कोई कंफ्यूजन वाला काम तो नहीं हो रहा ना, कितनी आसानी से आप इन प्रश्नों को हल करते हुए जा रहे हो। तो बच्चों बात करें अगले प्रश्न की, ये क्वेश्चन भी हमने कर दिया है हल, हो चुका है हल। देखो आसानी से आपको एलसीएम और एचसीएफ पे ही बात चल रही है, बहुत आसानी आसानी से आप प्रश्नों को हल करते हुए जा रहे हो। तो बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की तरफ। देखिए जरा इसका उत्तर बताएं, मजेदार क्वेश्चन आप लोग के लिए एक शॉर्ट वीडियो भी मैंने बनाई थी इसी क्वेश्चन पे, अगर आप लोगों ने वो शॉर्ट वीडियो देखी ना तो आप इसका उत्तर तो तुरंत बता दोगे। देखो जरा कितने बच्चे इसका सॉल्व करके बताते हैं। वह सबसे छोटी से छोटी संख्या जो एक से लेकर दस तक की सभी संख्याओं से विभाजित हो जाती है, कौन सी है वो संख्या? और ये मैंने आप लोग के लिए एक शॉर्ट वीडियो भी बनाई थी। आप लोग अगर चैनल पे कंटिन्यूस शॉर्ट वीडियोस देखते हो ना, अगर मेरे शॉर्ट वीडियोस देखते हो तो उस पे आपको ये शॉर्ट वीडियो का आंसर भी दिख जाता। ये मैंने आप लोग को बताया था एक शॉर्ट वीडियो के जरिए। आपको यहाँ पे बोल रहा है एक से लेकर दस तक की सभी संख्याओं से कौन सी वह छोटी से छोटी संख्या है जो विभाजित हो जाती है। तो सबसे छोटी से छोटी संख्या पढ़ते ही मेरे माइंड में आया कि सर मुझे क्या ज्ञात करना है, एलसीएम। किसका, एक से लेकर दस तक की सभी संख्याओं का। तो अगर एक की बात करें तो एक को तो एक ही लिखूंगा, दो के गुणनखंड अगर किए जाएं तो इसे एक गुणा दो लिखूंगा, अगर तीन के गुणनखंड किए जाएं तो एक गुणा तीन, अगर चार के गुणनखंड किए जाएं तो दो गुणा दो, अगर पांच के गुणनखंड किए जाएं, भाई एलसीएम निकालना है ना तो इसलिए सबसे पहले मैं गुणनखंड कर रहा हूं, तो पांच के गुणनखंड आप क्या लिखोगे कि सर पांच गुणा एक, छह के गुणनखंड आप क्या लिखोगे कि सर दो गुणा तीन लिखोगे, सात के गुणनखंड सर एक गुणा सात, आठ के गुणनखंड कि सर दो गुणा दो गुणा दो यही लिखोगे ना, नौ के गुणनखंड कि सर तीन गुणा तीन, अच्छा दस के गुणनखंड कि सर दो गुणा पांच यही लिखोगे। अब आपको क्या याद करना है, कि सर हमें ज्ञात करना था एलसीएम, हमें क्या ज्ञात करना था, इन सब का एलसीएम, एक से लेकर दस तक की सभी संख्याओं का एलसीएम निकालना था। तो आप देखें कि सर कॉमन संख्याएं कौन-कौन सी है, कि सर दो है, अब दो की अधिकतम घात कितनी है, कि सर दो की अधिकतम घात मुझे कितनी दिख रही है, तीन दिख रही है। तो आप लिखोगे सर दो को तो तीन बार लिख दिया, तीन बार लिख दिया, एलसीएम निकाल रहे हो कि सर जो संख्या है ना उनकी अधिकतम घातें मैं लेता हुआ जाऊंगा। तो यहां पे दो की अधिकतम घात कितनी दिखी, तीन दिखी। अब अगली संख्या कौन सी पकड़ता हूं, तीन, तो तीन की अधिकतम घात कितनी दिख रही है कि सर ये देखो तीन की अधिकतम घात दो है, तो यहां पे फिर तीन को तीन गुणा तीन लिख दूं। फिर उसके बाद अगली संख्या कौन सी दिखती है आपको, पांच, तो पांच की अधिकतम घात कितनी है सर, यहां पे भी एक है, यहां पे भी एक है, तो पांच को एक बार ही लिखूंगा। अच्छा उसके बाद और कौन सी संख्या दिख रही है कि सर सात, सात, तो सात की अधिकतम घात कितनी है सर, एक है, एक है, तो लिख दो एक बार सात। इन सबको गुणा कर लो, इन सबको गुणा कर लो कि सर इन सबको गुणा कर लूं, चार दो दूनी चार दूनी आठ, आठ को आठ को नौ से गुणा करोगे छत्तीस, छत्तीस को ये पैंतीस से गुणा करोगे, छत्तीस और पैंतीस को गुणा करोगे तो आपके पास आएगा two five two zero, two five two zero, ये इसका आंसर आ जाएगा, option number D, option number D. कि सर छत्तीस को अगर पैंतीस से गुणा करूंगा ना, छत्तीस को पैंतीस से गुणा करके भी देख लो कि सर छत्तीस को पैंतीस से गुणा कर रहा हूं तो पैंतीस पहले छह पंचो तीस का जीरो हाथ में तीन, और ये पांच तिरी पंद्रह और अट्ठारह तैतीस, तैतीस तीस, सॉरी पांच छंग तीस, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ, आठ नम बहत्तर, ओके सॉरी माई मिस्टेक, इसको बहत्तर होगा ना, ओके माई मिस्टेक, आठ, आठ नम बहत्तर हो गया ना, बहत्तर हो गया, जस्ट ए मोमेंट, इसको गुणा करके भी दिखा दे रहा हूं आपको। फिर ये बहत्तर हुआ, अब गुणा कर दो, पांच दूनी दस का जीरो हाथ में एक, सात पंचो पैंतीस और छह पैंतीस और छह कितना हो गया, पैंतीस, पांच दूनी दस का जीरो हाथ में एक, सात पंचो पैंतीस और छह इकतीस, छह इकतालीस और एक बयालीस का दो हाथ में चार, सात तिया इक्कीस और चार जोड़ूंगा तो पच्चीस, टू फाइव टू जीरो। बिल्कुल आप गुणा करके भी देख लो तो आपके पास आंसर आ जाएगा। इन सब का एलसीएम कितना आया, एक से लेके दस तक की सभी संख्याओं का टू फाइव टू जीरो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन नंबर नौ भी सॉल्व। समझ में आया क्वेश्चन कि अगर आपसे कोई इस तरह का क्वेश्चन पूछ लेना, मान लो एक से दस तक की संख्याओं का आपसे यहाँ पे पूछा है, वह छोटी से छोटी संख्या जो एक से लेकर दस तक की सभी संख्याओं से विभाजित हो जाती है। मान लो क्वेश्चन आपके पास आ जाए कि वह छोटी से छोटी संख्या जो एक से लेकर पांच तक की सभी संख्याओं से विभाजित हो जाए, तो आप एक से लेकर पांच का आप क्या ज्ञात करते, एलसीएम ज्ञात करते। अगर एक से लेकर बीस तक की संख्याओं का एलसीएम पूछ लेता तो आप ज्ञात कर सकते थे। तो आपसे क्वेश्चन कैसे भी घुमा के पूछ ले, आपको आंसर आना चाहिए, आपको तरीका पता होना चाहिए कि साहब हमसे पूछा क्या है। छोटी से छोटी संख्या आपको मैंने बताया है कि जब भी प्रश्न में अगर न्यूनतम की बात आती है तो आप एलसीएम निकालते हो, अधिकतम की बात आती है तो आप हमेशा एचसीएफ ज्ञात करते हो। तो न्यूनतम संख्या छोटी से छोटी संख्या पूछी थी तो मैंने एलसीएम ज्ञात कर दिया। प्रश्न हो चुका है सॉल्व। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
आखिरी प्रश्न अब आप लोगों की स्क्रीन पर आएगा, देखो जरा ये रहा, क्या कहता है। ये एक शब्द वाला प्रश्न है, समय थोड़ा सा कम लग सकता है लेकिन कोशिश करो, देखो आ जाएगा आंसर इसका। ठीक है, करिए जरा सॉल्व। 312, 260, 156 कि सर पूरी राम कहानी मैंने आप लोगों को सिखाया है इस तरह के प्रश्नों को हल करना, मैंने इस तरह के प्रश्नों को हल करना आप लोगों को क्लास में सिखाया है, लाइव सिखाया है। अगर किसी को तरीका पता है ना तो वो इस रामायण को नहीं पढ़ने वाला, वो इस रामायण को नहीं पढ़ने वाला। समय हो चुका है समाप्त। देखो मैं आपको प्रश्न करने का तरीका भी सिखा देता हूं वापस से, जिसको अगर क्लियर नहीं है ना तो उसको बताता भी हूं कि आपको तीन संख्याएं दी हुई थी कि पूरे प्रश्न में आपने जैसे ही देखा ना कि वास्तविक संख्याओं पे आधारित कोई प्रश्न आपके पास आ गया और इस तरह से आपको बोल रहा है, अब मुझे ये नहीं पता लग रहा कि मैं इसमें एलसीएम निकालूं या एचसीएफ निकालूं। तो आपको मैंने तरीका अभी पिछले प्रश्न में भी तो आपको बताया था कि अगर प्रश्न के अंदर न्यूनतम आता है तो आप क्या करते हो, एलसीएम निकालते हो। अगर प्रश्न के अंदर अधिकतम आता है तो आप क्या करते हो, एचसीएफ निकालते हो। तो इस पूरे प्रश्न को आप पढ़ो, कहीं आपको अधिकतम या न्यूनतम शब्द दिख रहा है क्या? पूरे प्रश्न की एक बार राम कहानी पढ़ लो कि कुछ भी लिखा हुआ हो सर, लेकिन मुझे तो पकड़ना किसे, अधिकतम या न्यूनतम शब्द को। तो आपने देखा, ये आपको दिखा शब्द अधिकतम दिख गया, अधिकतम, सर मेरा काम बन गया, मुझे पता लग गया मुझे क्या करना है, एचसीएफ निकालना है। ऊपर चाहे कुछ भी कहे, रामायण में कुछ भी दे दे, मुझे तो पता लग चुका है सर एचसीएफ निकालना है। अब एचसीएफ किसका निकालोगे साहब, जो संख्याएं दी हुई उसका ही निकालोगे। तो तीन संख्याएं आपको दी हुई है, किसे 312, 260 और 156। तो 312, 260 और 156, इन तीनों का अब आप ज्ञात करो एचसीएफ। इतना सा प्रश्न था, सिर्फ इतना सा प्रश्न था। अब इनका जब आप एचसीएफ निकालोगे, करो जरा खुद से ट्राई करके देख लो, अब आपके पास एचसीएफ कितना आ रहा है, इनका एचसीएफ आएगा 52, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर आप इनका एचसीएफ निकालोगे ना तो इनका एचसीएफ आएगा कितना, 52, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। आप इनके तीनों संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड करके खुद से कर सकते हो। तीनों संख्याओं का जब अभाज्य गुणनखंड करोगे तो आपको इसका एचसीएफ ज्ञात होता हुआ दिखेगा कितना, 52। तो ये हो जाएगा इस वाले क्वेश्चन का भी आंसर। तो अगर कोई इस तरह से शब्द वर्ड प्रॉब्लम पे बेस्ड आपके पास कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप उसको भी सॉल्व कर सकते हो। आपको राम कहानी नहीं पढ़नी, आपको तो मेन मुद्दे की बात पकड़नी है कि सर मुझे तो ये दिखा कि इसके अंदर अधिकतम शब्द दिखा, जैसे ही अधिकतम दिखाना मैं समझ गया एचसीएफ निकालना है, किसका निकालना है, जो तीन संख्याएं दी हुई उसी का निकालना होगा। तो मैंने तुरंत इनका एचसीएफ फाइंड कर दिया, ज्ञात करते ही मुझे पता लगा इनका एचसीएफ कितना आएगा, बावन आएगा। ये इसका आंसर होता, ये इसका आंसर होता। समझ में आई कहानी, समझ में आई? तो आज हमने 10 क्वेश्चन वास्तविक संख्याओं पे आधारित पूरे पूरे कर लिए। उम्मीद करता हूं आप सभी बच्चों को अच्छे से क्वेश्चन समझ में आए होंगे और आपको लगा भी होगा कि यहां पे सेशन में इस MCQ series के अंदर हमारे साथ जुड़ने में आपको कुछ ना कुछ फायदा तो हो रहा है। कई सारे कंसेप्ट्स आपके दोहरान भी हो रहे हैं, आपके कई सारे कंसेप्ट्स रिवाइज भी हो रहे हैं, आपका चैप्टर भी एक तरह से रिवाइज हो रहा है। हम इस तरह के और MCQ series हम करेंगे Real number पे अपने अगले सेशन में, ठीक है बच्चों। तो आप इसी तरह से हमारे साथ बने रहिएगा, मैं बीच बीच में और भी सेशंस आप लोग के लिए करवाता रहूंगा एमसीक्यू के, ठीक है बच्चों।
चलिए, तो अब इसी के साथ आज के सेशन को यहीं एंड करने की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों सबसे पहले आपको अपने Telegram Channel के बारे में बता देता हूं कि ये Telegram Channel का ये जो लिंक है ये आपको हमारे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस लिंक के थ्रू जाके आप फटाफट से हमारे Telegram Channel को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक, और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को भी जोड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, हमारे फेसबुक चैनल का लिंक, Telegram Channel का लिंक, सबका लिंक आपको हमारे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इन तीनों लिंकों से आप कनेक्ट होकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है जो आपके डाउट सॉल्विंग के लिए, जी हाँ डाउट सॉल्विंग के लिए, नॉट फॉर चैटिंग। ठीक है बच्चों, तो अगर आपके कोई डाउट है तो उनको आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज सकते हो। Telegram Channel से कनेक्ट होकर आप हमारे सभी सेशंस के रेगुलर अपडेट्स ले सकते हो, क्योंकि Telegram Channel पे ही आपको सभी सेशंस के रेगुलर अपडेट के साथ साथ आपको सभी सेशंस के नोट्स भी आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो अगर इन सब चीजों का आपको फायदा उठाना है तो आप फटाफट से हमारे Telegram Channel और व्हाट्सएप ग्रुप को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है बच्चों, अब आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है बच्चों, और क्वेश्चंस करके अगर मजा ही आ गया है, मेरे ओपी गैंग के खिलाड़ियों को अगर मजा आया है तो बच्चों अपनी तरफ से वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना अपने अपने दोस्तों को, अपने अपने स्कूल फ्रेंड्स को। चैनल पे अगर आप नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक, जिससे आपको सभी हमारे सभी सेशंस की रेगुलर अपडेट मिलती रहेगी। ठीक है बच्चों, तो इसी जोश के साथ मैं आपसे हर संडे मिलता रहूंगा एमसीक्यू की सीरीज के साथ। बाकी डेली अपने डेली तो अपने साढ़े तीन बजे सेशन तो चलते ही हैं, लेकिन संडे को स्पेशल होता है एमसीक्यू। जैसे सैटरडे स्पेशल है मेंटी क्विज, वैसे संडे स्पेशल है एमसीक्यू की सीरीज। तो बच्चों हम मैं इसी जोश के साथ आपसे डेली साढ़े तीन बजे यहीं पे आपको हमेशा मिलता रहूंगा इसी जोश के साथ। तब तक के लिए मिलते हैं अपने अगले सेशन में। तब तक के लिए बाय एवरीवन। खूब पढ़ाई करो, खूब मौज मस्ती करो और माता पिता की हमेशा सेवा करते रहना। सेवा में ही आनंद मिलेगा और सेवा से ही, उनकी सेवा से ही, उनके आशीर्वाद से ही आप भी तरक्की करोगे। ठीक है बच्चों, तो मिलेंगे इसी जोश के साथ अपने अगले सेशन में। तब तक के लिए bye everyone, have a nice day, bye bye to all. खूब पढ़ाई करना, खूब मौज मस्ती करना। Bye everyone.